आप सबको मेरा नमस्ते। ये सेशन में मैं आपको सैम मैम के बारे में बताने वाली हूँ कि ग्रोथ चार्ट से डब्ल्यूएचओ ग्रोथ चार्ट से हम लोग को कैसे पता चले चलेगा कि कौन से बच्चे सैम हैं, कौन से बच्चे मैम हैं। ना सैम का मतलब कि बच्चे की जो लंबाई होती है दो साल के अंदर के बच्चे की, तो उसके हिसाब से उसका वज़न, बच्चे का वज़न कहाँ पे है। अगर बच्चे का वज़न बहुत कम है, you know बहुत सीवियर ज़्यादा ही कम है, तो उसको उसको हम लोग सैम बोलते हैं। अगर मध्यम वर्ग में आ रहा है तो उसको बोलते हैं हम लोग मैम, ठीक है। लड़कों का अलग होता है, लड़कियों का अलग होता है। ऑल्सो जो आ, ये तो मैंने आपको लंबाई के बारे में बताया जो दो साल के अंदर के बच्चे हैं, लेकिन जो दो साल से लेके पाँच साल के जो बच्चे होते हैं उनकी हम लोग ऊंचाई नापते हैं, राइट। मतलब उनको खड़ा करके उनकी ऊंचाई नापते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं वेट फॉर हाइट। वज़न के हिसाब से आ, उसकी ऊंचाई के हिसाब से बच्चे का वज़न कितना आ, होना चाहिए, ठीक है। तो अभी ये जो सेशन में मैं आपको फोकस करती हूँ, पहले दो साल के बच्चों के ऊपर मैं फोकस करने वाली हूँ कि ये जो ग्रोथ चार्ट है यहाँ पे जो मैंने दिखाया हुआ है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जो चार्ट है, जन्म से लेके दो साल के बच्चे की जेड-स्कोर है, ठीक है। अभी ये ये जो चार्ट है वो जो मैंने पहले दिखाया हुआ है परसेंटाइल ग्रोथ चार्ट, उससे अलग है, ठीक है। सात लाइन है यहाँ पे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ पे नंबर भी अलग है, ठीक है। यहाँ पे ये है मीडियन है, ज़ीरो है, ठीक है। उसके नीचे है minus one, minus two, minus three, correct. अभी ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे है वन, टू और थ्री, एक दो और तीन, ठीक है। तो ध्यान में रहे ये कि यहाँ पे जो अक्षर लाइन है, एक्स लाइन, वहाँ पे बच्चे की लंबाई है, ठीक है। और ये जो वाई लाइन है यहाँ पे बच्चे का वजन है। तो यहाँ पे पहले की तरह बच्चे का वजन दो किलो, फिर जो बीच में है तीन, फिर चार, पाँच, छः, सात, ठीक है। तो वो हिसाब से ये ग्रोथ चार्ट बना हुआ है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो जो मीन है ज़ीरो, ठीक है, वो बिल्कुल बीच में आ रहा है, ठीक है। तो जित मतलब हमारे जो सारे बच्चे हैं लगभग यहाँ पे ये जो बीच वाली लाइन है मीन पे होने चाहिए, उसके लंबाई के हिसाब से उसका वजन ये लाइन पे आना चाहिए, ठीक है। आपके बच्चे की जो लंबाई है, लंबाई अगर पैंसठ सेंटीमीटर हो गई तो उसका जो वज़न है लगभग एवरेज सरेराज यहाँ पे ये जो हरी लाइन है वहाँ पे आना चाहिए, तो वो लगभग साढ़े सात किलो जितना हो रहा है, साढ़े सात किलो, ठीक है। तो वो।
वो बच्चा लगभग सवा सात किलो, साढ़े सात किलो जितना होना चाहिए। अगर साढ़े सात किलो से कम है, अगर बच्चे का वज़न सपोज़ बच्चे को जुलाब हो गया और बच्चा बच्चे का वज़न बहुत कम हो गया, लगभग सवा छः किलो जितना हो गया या साढ़े छः किलो का, तो उसका वज़न you know between minus two and minus three में आएगा, ठीक है। मैं वापस आपको बताती हूँ, अगर आपका लड़का है सिक्सटी फाइव सेंटीमीटर का, अगर आपका बच्चा है पैंसठ सेंटीमीटर का और उसका वज़न बिटवीन माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में आ रहा है, वो बच्चे को हम लोग मैम बोलते हैं। जो बच्चे का वज़न माइनस थ्री के नीचे आता है, ठीक है, उसकी हाइट के हिसाब से, ठीक है, और लेंथ के हिसाब से अगर उसका वज़न नीचे आ रहा है तो उसको हम लोग बोलेंगे सैम, ठीक है। तो अगर ये पैंसठ सेंटीमीटर का लड़का है आपका और उसका वज़न सिर्फ देखिए पाँच किलो का है, सिर्फ पाँच किलो का, तो वो बच्चा आपका सैम में आ जाएगा, ठीक है। अगर आपका बच्चा थोड़ा सा वज़न बढ़ा और उसका वज़न हो गया लगभग छः किलो का, ठीक है, तो पैंसठ सेंटीमीटर का वज़न हो गया लगभग छः किलो का, तो उसको हम लोग बोलते हैं मैम, क्योंकि ये देखिए उसका जो वज़न आ रहा है पैंसठ सेंटीमीटर के हिसाब से वो माइनस टू और माइनस थ्री स्टैंडर्ड डेविएशन के बीच में आ रहा है, ठीक है। तो वो आपको ध्यान में रखना है कि you know हमारे बच्चे मैम या सैम में नहीं जाने चाहिए। उसका मतलब ये है कि उसके उसकी हाइट के हिसाब से उसका वज़न नहीं बढ़ रहा है, ठीक है। हमारा ध्येय होना चाहिए कि हर बच्चा हमारा ये जो हरी लाइन है वहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। तो जैसे ये वज़न मतलब ऊंचाई के हिसाब से वज़न है, इसी तरह लड़कियों का चार्ट भी you know मतलब वेट फॉर लेंथ है, ठीक है। तो वो आपको ध्यान में रखना है। और अगर बच्चा बिल्कुल सैम है, बिल्कुल माँ का दूध नहीं पी रहा है या छः महीने के बाद उसके एपिटाइट कम है, तो उसको डायरेक्टली एनआरसी में भेजना है या कोई भी जो पीडियाट्रिशियन है या डॉक्टर है उनको बताना है कि ये बच्चे का बच्चा सैम में जा रहा है, ठीक है। लेकिन हमारा ध्येय क्या होना चाहिए कि कोई भी बच्चा सैम मैम में जाना ही नहीं चाहिए, ठीक है। और इसके लिए मैंने आपको आगे के सारे जो सेशंस में मैंने सिखाया गया सिखाया है मैंने कि कैसे क्या करना है, कैसे दूध पिलाना है, क्या खाना देना है, ठीक है। आ, लेकिन अगर कुछ कोई भी कारण से अगर बच्चा सैम मैम में चल गया हो गया, तो फिर आपको क्या करना है आ, वो वो भी मतलब ये ट्यूटोरियल में मैंने बताया गया मैंने बताया है कि क्या क्या करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सैम मैम का जो ये सेशन है आ, वो यहाँ पे मैं ख़त्म करती हूँ। लेकिन ये ये जो चार्ट है मैंने एल ए पी प्रोटोकॉल में भी थोड़ा सिखाया मैंने सिखाया है। तो वो जब भी आप बच्चों को अडॉप्ट करेंगे, जब भी आप बच्चे का मॉनिटरिंग करेंगे, तो ये चार्ट आपको ये भरना पड़ेगा, ठीक है। ओके, धन्यवाद।